Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas31Tech में। तो फ्रेंड्स, जब भी हम YouTube पर अपना नया चैनल बनाते हैं तो उससे पहले हम अपने चैनल की कैटेगरी सोच लेते हैं और इससे रिलेटेड कुछ वीडियोस भी अपने माइंड में सोच लेते हैं कि मैं ये ये वीडियो बनाऊंगा। लेकिन जब हम 50-100 वीडियो अपने उस YouTube channel पे डाल देते हैं तो उसके बाद हम बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि अब मैं इस अपनी जो कैटेगरी है इससे रिलेटेड कॉन्टेंट कहाँ से लाऊँ, इस पर वीडियो कैसे बनाऊँ, मैंने तो सारी वीडियो बना दी हैं, अब कॉन्टेंट कहाँ से मिलेगा। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि यूट्यूब पर काफ़ी सारे चैनल ऐसे हैं जिन पे जो कंटेंट है वो एक टाइम के बाद एक लिमिट तक होता है और ख़त्म हो जाता है। उसके बाद आप उस चैनल पे उससे रिलेटेड वीडियो नहीं बना पाते। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी कैटेगरीज बताने वाला हूं जिनके ऊपर अगर आप अपना यूट्यूब चैनल शुरू करेंगे तो आपको कभी भी कॉन्टेंट की कमी नहीं होगी, लाइफ टाइम आपको कॉन्टेंट मिलता रहेगा और आप वीडियोज़ बनाते रहेंगे। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली कैटेगरी की बात करते हैं जिसका नाम है न्यूज़ का चैनल, न्यूज़ की कैटेगरी। अगर आप न्यूज़ से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं, आपको पता ही है कि डेली आप न्यूज़ में भी सुनते होंगे कि डेली नए नए आपको कंटेंट वहाँ पे मिलता रहता है, नए नए हज़ारों लाखों कंटेंट आपको एक दिन में मिल जाएंगे, जिससे आप अपनी वीडियो बना सकते हैं। न्यूज़ चैनल खोल के न्यूज़ की कैटेगरी का आप कोई भी चैनल खोल लें, लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, उस पर कोई भी फेक न्यूज़ आपको नहीं दिखानी, गलत खबर कोई नहीं दिखानी, बस आपको सही सही न्यूज़ ही देनी है। तो उसमें आपके चैनल पे आपको कंटेंट की कोई कमी नहीं होगी और इस कैटेगरी के चैनल बहुत ज़्यादा चलते हैं यूट्यूब पर। तो सबसे पहला तो आपका न्यूज़ का चैनल हो गया। अब बात करते हैं दूसरी कैटेगरी के बारे में। तो दूसरा है आपका स्पोर्ट्स का चैनल। आपको पता ही है कि स्पोर्ट्स में क्रिकेट हो गया, फुटबॉल हो गया, हॉकी हो गया, कबड्डी हो गया, बहुत सारे स्पोर्ट्स हैं जिनके ऊपर आप वीडियोस बना सकते हैं और आपको यहाँ पे कंटेंट की भी कोई कमी नहीं होगी, भर भर के आपको कंटेंट देखने को मिलेगा और आप उस पर वीडियोस बना सकते हैं और अपने चैनल को आप ग्रो भी कर सकते हैं। ठीक है, क्रिकेट स्पोर्ट्स देखना सभी को पसंद है, तो आप इस कैटेगरी पे भी काम कर सकते हैं और अपने चैनल को बना सकते हैं। अब तीसरी कैटेगरी की बात करते हैं। तीसरी कैटेगरी में आता है मूवीज़ रिव्यू। जैसे कि आपको पता है कि जब भी कोई भी नई मूवी आती है तो यूट्यूब पर भी आपने काफ़ी सारी रिव्यू से रिलेटेड चैनल देखे होंगे और उनकी वीडियोस भी देखी होंगी आपने, जिसमें वो बताते हैं कि इस मूवी में क्या-क्या हुआ। उसी तरीके से आप भी अपना मूवी का रिव्यू का चैनल खोल सकते हैं, उसमें भी आपको कंटेंट की बिल्कुल भी कमी नहीं होगी, आपको भर भर के कंटेंट मिलेगा। उसके बाद बात करते हैं फोर्थ कैटेगरी, जो है आपकी व्लॉग की कैटेगरी। अगर आप अपने निजी ज़िंदगी के बारे में लोगों को बताना चाहते हैं कि आप क्या करते हैं, रेगुलर व्लॉग चैनल आप बना सकते हैं। व्लॉग कैटेगरी आपके लिए बेस्ट है, इसमें आपको कंटेंट की कोई कमी नहीं होगी। डेली रूटीन आप अपना उसमें कैप्चर कर सकते हैं, कैमरे से और उसे अपलोड कर सकते हैं। आपने यूट्यूब पर भी व्लॉग के काफ़ी सारे चैनल देखे होंगे, तो उस तरह का चैनल भी आप क्रिएट कर सकते हैं। अब बात करते हैं पाँचवीं कैटेगरी के बारे में, वो है ट्रैवल ब्लॉग। अगर आपको घूमने फिरने का शौक़ है तो उससे रिलेटेड आप ट्रैवल ब्लॉग वाला चैनल भी बना सकते हैं कैटेगरी का। तो इसमें क्या होगा, आपको कंटेंट की तो कमी होगी नहीं कि आप कहीं भी घूमने जाएंगे तो वो आप शूट करके डाल सकते हैं। आपको भर भर के कंटेंट यहाँ पे देखने को मिलेगा और आप पे लगातार आप वीडियोस भी बना सकते हैं, इससे बड़ी-बड़ी वीडियोस भी आप कैप्चर कर सकते हैं। अब बात करते हैं सिक्स्थ कैटेगरी के बारे में, जो है एजुकेशन की। अगर आप लोगों को एजुकेशन देते हैं, एजुकेट कर रहे हैं, कुछ सिखा रहे हैं, एजुकेशन से रिलेटेड एग्ज़ाम्स की तैयारी करवा रहे हैं, जीके, साइंस, इससे रिलेटेड आपको पता ही है दुनिया भर के आपको कंटेंट नेट पे भी मिल जाएगा, वहाँ से भी आप उठा सकते हैं। और अगर आपको खुद आता भी है तो आप अच्छे से समझा भी सकते हैं। तो इसमें आपको कंटेंट भर भर के मिलेगा, कमी बिल्कुल भी नहीं होगी, क्योंकि आपको पता है सिलेबस वगैरह काफ़ी सारा कंटेंट आपके पास होगा, तो आप एजुकेट भी कर सकते हैं। इस कैटेगरी का चैनल भी आप बना सकते हैं। अब बात करते हैं सातवीं कैटेगरी के बारे में। तो अगर आपने अभी तक टेक का चैनल नहीं बनाया है तो आप टेक्नोलॉजी का चैनल भी ज़रूर बनाएं, क्योंकि इसमें भी आपको भर भर के कंटेंट है। क्योंकि आपको पता है कि टेक्नोलॉजी है, डेली की डेली नई नई टेक्नोलॉजीज़ आती रहती हैं और जो एग्जिस्टिंग टेक्नोलॉजी है उसमें इंप्रूवमेंट होती रहती है, डेली लगातार कुछ ना कुछ इंप्रूव होता रहता है। जैसे यूट्यूब को ही देख लीजिए, यूट्यूब अपने एल्गोरिदम में डेली कितने अपडेट आते हैं आपको भी पता होगा। शॉर्ट से रिलेटेड आजकल कितने अपडेट चल रहे हैं, तो डेली कुछ ना कुछ अपडेट होता रहता है। ऐसी टेक्नोलॉजीज़ में भी डेली इंप्रूवमेंट होती रहती है, तो इसमें भी आपको कंटेंट की बिल्कुल भी कमी नहीं होगी, तो आप टेक्नोलॉजी का चैनल भी बना सकते हैं। अब बात करते हैं एट्थ कैटेगरी के बारे में, जो है आपकी अनबॉक्सिंग की कैटेगरी। तो आप किसी भी प्रोडक्ट का रिव्यू कर सकते हैं, उसे ओपन कर सकते हैं, अनबॉक्स कर सकते हैं। आपने अनबॉक्सिंग की वीडियो देखी ही होंगी, कोई भी मार्केट से प्रोडक्ट लिया, उसको अनबॉक्स करते हुए वीडियो बनाई, तो इस तरीके से भी आप अनबॉक्सिंग में भी आपको भर भर के कंटेंट मिलेगा, क्योंकि आप किसी भी प्रोडक्ट का रिव्यू कर सकते हैं, मोबाइल हो कुछ भी हो, उसको आप अनबॉक्सिंग करते हुए वीडियो बना के दिखा सकते हैं, तो आपको कोई भी कंटेंट की कमी यहाँ पे होने वाली नहीं है। अब बात करते हैं लास्ट कैटेगरी, नाइन्थ कैटेगरी जो है वो है एस्ट्रोलॉजी। अगर आप राशिफल बताते हैं, भविष्यवाणी करते हैं, भविष्य से रिलेटेड चीज़ें बताते हैं, तो उसमें भी आपको कंटेंट की कमी नहीं होगी, क्योंकि राशि जो आप बताते हैं डेली डेली नया नया कंटेंट आपको ऑटोमेटिक ही मिलेगा, क्योंकि डेली डेली राशि अलग अलग होती है, तो आपको इसमें भी कंटेंट पूरा भर भर के मिलेगा, कोई भी कमी नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको ये नौ कैटेगरीज बताई हैं जिनके ऊपर आप अपने यूट्यूब चैनल को शुरू कर सकते हैं और आपको यहाँ पे कंटेंट लाइफ टाइम तक मिलता रहेगा। अगर फिर भी इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ रहा है, कोई क्वेरी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.